Hello YouTube, this is Shubham Agarwal and you are watching Cyber Baba. So friend, आज हम बात करेंगे youtube स्कैम के बारे में। अब नॉर्मली मैंने अपने व्हाट्सएप पर चेक किया तो मुझे एक ग्रुप मिला। अब उस ग्रुप में मुझे यह मैसेज मिला जिसमें स्पेशली लिखा हुआ था purchase like. तो यार जब मैंने इसे चेक किया और मैंने समझा कि इस टॉपिक पर वीडियो बनाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि जो यूट्यूबर्स हैं जिन्होंने रिसेंटली अपना चैनल स्टार्ट किया है वह सबसे ज़्यादा इस फ्रॉड में आते हैं। अब यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको एक नंबर भी मिलेगा। अब इस नंबर पर आप कॉल करके अपनी डील डन करेंगे कि आपको अपने चैनल पर तीन हज़ार subscriber चाहिए या फिर दस हज़ार या फिर पंद्रह हज़ार, जो भी, तो आपको इतना इतना अमाउंट पे करना होगा। ठीक है, अब यहाँ पर दो कंडीशन है। पहली, ये तो टोटली फेक है। दूसरी, कुछ परसेंट चलो ये रियल है। आपको इस तरीके से subscriber भी मिलेंगे, views भी मिलेंगे और likes भी मिलेंगे। अब प्रॉब्लम यहाँ पर यह है कि एक तो है इनलीगल है, अगर आप ऐसा करते हैं तो youtube और गूगल की नज़र में तो यह टोटली इनलीगल है। बट फिर भी अगर आप subscriber या फिर likes या फिर views purchase करते हैं तो वहां पर जो निन्यानवे परसेंट चांसेस होते हैं कि वह सामने वाला यूजर फेक है। अगर आप पैसा पे भी करेंगे तब भी आपको कुछ नहीं मिलेगा। सेकंड कंडीशन, इस बार हम मानते हैं कि हमने जो पैसा पे किया है उसके बदले में हमको views मिले, तो आपने अपने चैनल पर पैसा देकर subscriber भी इंक्रीज किए, आपने अपने चैनल पर views भी इंक्रीज किए। बात करते हैं यहाँ पर हम दस हज़ार views से कम वालों की। तो अगर आपने पैसा देकर views को इंक्रीज किया है तो इस कंडीशन पर आपका मोनेटाइजेशन इनेबल नहीं होगा, क्योंकि यार जो views होते हैं वह एक्चुअल यूजर्स के view नहीं होते, वहां पर काम करते हैं कुछ सॉफ्टवेयर। अगर हम बात करें वोट की, तो यह एक ऐसा सॉफ्टवेयर है, यहाँ पर आपको अपने वीडियो का यू आर एल देना होता है और उसे एक्टिवेट करना होता है। अब वह सॉफ्टवेयर करेगा क्या, उस वीडियो को बार बार रीलोड करेगा जिससे आपके views बढ़ेंगे। तो यार यह टोटली स्कैम है। अगर आप ऐसा करते हैं तो आप youtube की नजरों में भी आएंगे, क्योंकि आपकी इस वीडियो पर केवल और केवल views होंगे। उसका जब आप वॉच टाइम चेक करेंगे तो उसका वॉच टाइम बिल्कुल जीरो होगा, मतलब आपकी उस वीडियो को यूजर ने देखा ही नहीं। तो यार रिक्वेस्ट करूंगा मैं आप सभी से कि ना तो आप इस तरह की method को यूज करें और ना ही इस तरह के सॉफ्टवेयर्स को, क्योंकि अगर यह पॉइंट आपको अभी समझ में आता है तो आपके लिए और आपके चैनल के लिए बहुत ही अच्छा होगा। बट अगर इसी पॉइंट को आगे आपको youtube समझाएगा तो उसमें आपको बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम होगी। फिर आप किसी यूट्यूबर के कमेंट सेक्शन पर जाकर उससे पूछेंगे कि सर मेरे चैनल पर इनवैलिड एक्टिविटी हुई है, मेरे चैनल का मोनेटाइजेशन डिसेबल हो गया है, मेरे चैनल का एडसेंस डिसेबल हो गया है। तो यार हो सकता है इन सब चीज़ों को आपको अभी करने में ज़्यादा मज़ा आ रहा हो, बट आगे आपको बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम होगी। इसके बाद अगर हम बात करते हैं subscriber को लेकर, या आपने तीन सौ या चार सौ या हज़ार रुपये पे किया और बदले में आपको एक हज़ार या डेढ़ हज़ार subscriber मिल गए, तो चलो मानते भी हैं कि आपको subscriber मिल गए, तो अब वो आपके subscriber क्या काम के। अब वो जो subscriber होंगे वह डीएक्टिव subscriber होंगे, मतलब उन subscriber को आपके चैनल से कोई भी लेना देना नहीं। आपने फेसबुक पर देखा होगा कुछ ऐसी वेबसाइट्स हैं या फिर कुछ ऐसे सॉफ्टवेयर्स हैं जिसका यूज करके आप अपनी प्रोफाइल पर likes इंक्रीज कर सकते हैं।
लेकिन जब आप उन likes को चेक करते हैं तो वहां पर आप देख सकते हैं कि आपको कुछ डिफरेंट लैंग्वेजेस शो होती हैं, हो सकता है किसी दूसरी कंट्री से like हो। तो यार यह सब टोटली कारोबार स्पैम पर चलता है। अब यहाँ पर मैं आपको एक और सबसे ज्यादा और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट बताता हूँ। अब अगर आप किसी भी सॉफ्टवेयर को ज्वाइन करते हैं, सपोज मैंने एक सॉफ्टवेयर बनाया, अब इस सॉफ्टवेयर को यूज करके आप likes को इंक्रीज कर सकते हैं, आप अपने views को इंक्रीज कर सकते हैं, आप subscriber इंक्रीज कर सकते हैं। लेकिन जब आप इस सॉफ्टवेयर को ज्वाइन करेंगे तो यहाँ पर आपको youtube की परमिशंस देनी होती हैं। इसे हम एक एग्जाम्पल समझते हैं। आपने अपने youtube channel को मैनेज करने के लिए एक प्लगइन इंस्टॉल किया होगा, ट्यूबबडी या फिर विडआईक्यू करके। तो जब भी आप इन एक्सटेंशन को इंस्टॉल करते हैं और उसे youtube के साथ ऐड करते हैं तो वहां पर आपको अपने youtube channel की परमिशंस देनी होती हैं। तो यह सिर्फ इसलिए है क्योंकि ट्यूबबडी youtube द्वारा सर्टिफाइड है, तो इस चीज पर हम ट्रस्ट कर सकते हैं कि यह फेक नहीं है। इसी तरह से अगर हम स्पॉन्सरशिप की तरफ चलें तो आपने फेमबेट का नाम सुना होगा। जब आप अपना वहां पर अकाउंट क्रिएट करते हैं तो वहां पर भी आपको youtube की तरफ से परमिशन देनी होती है। इवन फेमबेट को तो youtube ने ही खरीद लिया। तो यहाँ पर प्रॉब्लम यह है कि अगर आप किसी भी सॉफ्टवेयर की तरफ जाते हैं या फिर किसी भी वेबसाइट की तरफ और वहां पर आप अपने youtube channel की परमिशन देते हैं तो वह सामने वाला यूजर अब आपके उस चैनल के साथ कुछ भी कर सकता है, क्योंकि आपने अपने चैनल की सारी परमिशन उस एक्सटेंशन या उस वेबसाइट को दे दी है। तो यार मैंने आपको अपनी सारी वीडियोस में केवल और केवल एक ही चीज बताई है कि youtube पर कोई भी शॉर्टकट नहीं है। शॉर्टकट के तरीके बहुत सारे हैं। आप likes को भी ले सकते हैं, आप subscriber को भी ले सकते हैं, आप views भी बढ़ा सकते हैं, आप सब कुछ कर सकते हैं। बट ऐसा करने से आपको प्रॉफिट कुछ भी नहीं होगा। आज के डेट में जब मैं अपने subscriber चेक करता हूँ, देखता हूँ किस दिन मुझे कितने subscriber मिले, कितने मेरे subscriber लॉस्ट हुए, तो वहां पर मुझे एक पॉइंट और देखने मिलता है कि मेरे subscriber जो जा रहे हैं वह मुझे छोड़कर नहीं जा रहे, एक्चुअल में उनका अकाउंट टर्मिनेट हो चुका है। इसलिए यार youtube पर सिर्फ और सिर्फ आप मेहनत करें, शॉर्टकट के पीछे बिल्कुल भी ना जाएं। अगर आप एक लाख subscriber भी लेते हैं तो वह आपके सिर्फ शो ऑफ करने के subscriber होंगे। सामने वाले यूजर को लगेगा हाँ इस चैनल पर एक लाख या दो लाख या फिर पांच लाख subscriber हैं। बट अगर आप मेहनत करके सब्सक्राइबर्स को हासिल करेंगे तो आपको भी खुशी होगी, आपको views भी मिलेंगे, आपकी वीडियोस पर likes भी आएंगे। और आपने भी देखा होगा कि आज की डेट में तो बहुत सारे youtube पर चैनल हैं जिस पर चार लाख, पांच लाख, छह लाख और किसी किसी चैनल पर दस लाख के ऊपर भी subscriber हैं। बट जब आप उनकी वीडियोस को देखते हैं तो वहां पर क्या दिखता है आपको, पांच सौ view, छह सौ view, हजार view, ज्यादा से ज्यादा दो हजार view. तो यार क्या काम के वो दस लाख subscriber या पांच लाख या दो लाख subscriber. इसलिए यार शॉर्टकट मत पकड़ो, मेहनत करो, बहुत ही कम समय में आपको बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा। उम्मीद करता हूं आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो like जरूर करें। एक नई वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए हैशटैग cyberbaba.